आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन है what is the action of litmus with aqueous chlorine. हमें बताना है लिटमस कैसे एक्ट करेगा in the presence of aqueous chlorine. तो हम पहले लिटमस का देखते हैं। लिटमस होते हैं टू टाइप के, एक होता है रेड लिटमस, एक होता है blue litmus. Red litmus base की प्रेजेंस में कलर इसका चेंज होता है टू ब्लू, और एसिड की प्रेजेंस में इसका कलर चेंज नहीं होता। और ब्लू लिटमस का कलर बेस की प्रेजेंस में चेंज नहीं होता और एसिड की प्रेजेंस में चेंज हो जाता है टू रेड कलर। तो हमें देखना है कि क्लोरीन, aqueous chlorine जब हम लेंगे तो उसमें रेड और ब्लू लिटमस पेपर कैसा अपना कलर चेंज शो करेंगे। तो हमने aqueous chlorine लिया, तो aqueous chlorine मतलब Cl2 dissolved in water. तो जब हम वाटर में Cl2 dissolve करेंगे तो यहाँ पे डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन हो जाती है क्लोरीन की into HOCl and HCl। तो ये दोनों क्या है, ये है हाइपोक्लोरस एसिड, ये है हाइड्रोक्लोरिक एसिड। मतलब यहाँ पे हमारे पास एसिड फॉर्म हुए हैं। तो रेड लिटमस में अगर हम aqueous chlorine ऐड करेंगे तो उसका कलर चेंज नहीं होगा, क्योंकि रेड लिटमस जो है, red litmus in the presence of acid कोई कलर चेंज शो नहीं करता। तो यहाँ पे पहले तो नो चेंज आएगा। और यहाँ पे देखो, इसे हम अगर ब्लू लिटमस पेपर से टेस्ट करेंगे तो ब्लू लिटमस एसिड की प्रेजेंस में रेड में चेंज हो जाता है। तो ब्लू लिटमस जो है रेड कलर जो है शो करेगा। अब अब ये देखो, जो हमारे यहाँ पे HOCl फॉर्म हुआ है, हाइपोक्लोरस एसिड, वो अनस्टेबल होता है और डिकम्पोज हो जाता है इनटू नेसेंट ऑक्सीजन। तो जो नेसेंट ऑक्सीजन है ये गुड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और इसकी फॉर्मेशन की वजह से जो क्लोरीन है, aqueous chlorine, वो ब्लीचिंग प्रॉपर्टी शो करता है। ब्लीचिंग प्रॉपर्टी मतलब डाई का कलर रिमूव कर देता है। लिटमस पेपर जो है उसमें लिटमस डाई होती है, तो ये क्या करेगा, जो ये रेड कलर है, इसका जो लिटमस का भी कलर क्या था, रेड था, तो वो चेंज करके कलरलेस कर देगा। वैसे ही यहाँ पे ब्लू से रेड में चेंज आया था, ये अब इसका ब्लीचिंग एक्शन शो करेगा और इसे भी कलरलेस कर देगा।
तो हमें बताना था action of litmus with aqueous chlorine. तो aqueous chlorine को जब हमने रेड लिटमस पेपर पे डाला तो उसमें हमें क्या चेंज दिखेगा कि वो रेड से कलरलेस हो गया। अगर हमने aqueous chlorine का ब्लू लिटमस पर टेस्ट करेंगे हम तो हमें क्या दिखेगा कि जो ब्लू कलर है लिटमस का वो चेंज हो गया रेड। ये जो लिटमस की डाई है वो फिर ब्लीच होके हो गई कलरलेस। मतलब ये दोनों जो लिटमस है ब्लीच तो होंगे और कलरलेस हो जाएंगे, बट जो ब्लू लिटमस पेपर है उसमें हमें पहले रेड कलर चेंज दिखेगा क्योंकि यहाँ पे फॉर्मेशन हुई एसिड की। उसके बाद हो गए ये दोनों ऑक्सीडाइज, इसलिए ये ब्लीच हो गए। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।